नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। आज हम लोग 11th क्लास का एक कंसेप्ट करने वाले हैं जो कि है ए RIGHT TO FREEDOM, स्वतंत्रता का अधिकार। ठीक है, लास्ट वीडियो बेटा हम लोगों ने पढ़ा था राइट टू इक्वालिटी, आज हम लोग बेटा करेंगे RIGHT TO FREEDOM। तो बेटा RIGHT TO FREEDOM जो है आर्टिकल नंबर 19 से लेके 22 तक है। ठीक है, आर्टिकल नंबर जो आपका RIGHT TO FREEDOM बेटा ये आपका आर्टिकल नंबर 19 से लेके 22 तक है। और इसको क्वेश्चन कैसे आते हैं वो पढ़ने से पहले जरा हम लोग थोड़ा पहले इसका बेसिक पढ़ लेते हैं कि RIGHT TO FREEDOM में क्या-क्या आता है। तो भाई RIGHT TO FREEDOM में ये नहीं है कि किसी का जाके सर फाड़ दो आप कि भाई मेरी आज़ादी है, नहीं, एक लिमिटेशन है भाई, एक लिमिट है। आप अपनी, अपने राइट्स को, जो आपकी आज़ादी है उसको इस तरह एंजॉय करोगे कि आपकी आज़ादी दूसरे के लिए खतरा ना बन जाए। ये तो इसका अर्थ है पहली बात तो। उसी के साथ साथ कुछ बेटा और पॉइंट्स भी हैं, फॉर एग्जांपल कि RIGHT TO FREEDOM means right to speech and expression. हर किसी को आज़ादी अपने विचार व्यक्त करने की, लिखित में, मौखिक में, ठीक है, बट ये विचार ऐसे हों कि किसी को हर्ट ना करें, किसी को वो दुख ना पहुंचाएँ। असेंबल पीसफुली, शांतिपूर्वक तरीके से बैठना अलाउ है भाई, ठीक है, शांतिपूर्ण तरीके से, पथराव नहीं करना है भाई, ठीक है ना, पत्थर वत्थर नहीं मारने हैं या आतंक नहीं फैलाना है। ये करोगे तो ये गलत कहलाएगा, इसके ऊपर अधिकार है फिर पुलिस का आपकी कार्रवाई करने का। फॉर्म एसोसिएशन, भाई आपको फॉर्म करनी है, यूनियन फॉर्म करनी है, कोई संघ फॉर्म करना है, आपको ये भी राइट है। Right to move freely throughout the territory of India, पूरे भारत की जो सीमाएँ हैं उस टेरिटरी में घूमने का पूरा अधिकार है आपको, कोई रोक टोक नहीं है भाई, भारतीय हो, कहीं भी जाओ कहीं से आओ आराम से रहो, कोई इशू नहीं है। Right to life and liberty, अपनी ज़िंदगी को तरीके से जीने का, उसको तरीके से मतलब एंजॉय करने का अधिकार है आपको। Rights of the accused and convicts, चलो भाई ठीक है, एक बार को मैंने मान लिया किसी से गलती हो गई है, वो सज़ा काट रहा है, तो सज़ा काटने वाले को भी अधिकार दिए गए हैं बेटा हमारे संविधान में। ऐसा नहीं है कि भाई सज़ा काट रहा है तो उसको मारो पीटो व्यवहार गलत करो, नहीं। और लास्ट में resign, reside and settle in any part of India, practice any profession, आप किसी भी क्षेत्र में भारत के जाओ, रहो और अपना काम धंधा जो भी आप करते हैं वो करो। तो बेटा ये आपका बेसिक था जिसको हम लोग बोलते हैं RIGHT TO FREEDOM, जो आपका आर्टिकल नंबर 19 से 22 में आता है। अब हम सवाल करेंगे कि क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं आपके एग्जाम में। तो सबसे पहला जो बेटा आपका आता है इसका पार्ट, वो क्या आता है आपका मीनिंग। मीनिंग बेटा मैंने आपको बताया था पहली बार, फिर स्टिल बेटा हम लोग एक बार जरा इसका मीनिंग पढ़ लेते हैं। मीनिंग क्या है? Every person will enjoy his her freedom without endangering the law and order. भाई हर कोई अपनी फ्रीडम को एंजॉय करेगा बिना किसी दूसरे को नुकसान पहुंचा और बिना कानून को खराब किए। ये तो बेटा आपका मीनिंग है RIGHT TO FREEDOM का। उसके बाद right to life and property में क्या क्या आता है, ठीक है, क्या है देखो इसका मतलब। देखो भाई सबसे पहली बात भाई सुनना ध्यान से बेटा, बहुत इंटरेस्टिंग है आपको ये। No one can be arrested without being told the grounds for an arrest. भाई पुलिस वाला घर पे आया आपके, और बोला चल भाई खड़ा हो, चल थाने चल, अरेस्ट करने आए हैं, तो ऐसा वो नहीं कर सकता है। उसको आपको अरेस्ट करने के लिए एक अरेस्ट वारंट होना बहुत ज़रूरी है, पहली बात। ठीक है भाई, अरेस्ट होना, अरेस्ट वारंट आपका ज़रूरी है। अगर नहीं है तो अरेस्ट करने का अधिकार नहीं है आपको। उसके बाद अरेस्ट वारंट होगा तो आपको ले जाएगा, और अगर आपको ले गया और आप अरेस्ट हो चुके हो तो पुलिस के पास सिर्फ अधिकार है आपको अरेस्ट करने का, ठीक है। आपने जो भी क्राइम किया है, जिस क्राइम के लिए आपको अरेस्ट किया है वो एक्चुअल था या नहीं था, इसका तय कौन करती है? इसका तय करती है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। ये हम पढ़ेंगे। तो पहली बात तो यहाँ पे ये है कि अगर आप अरेस्ट हो चुके हो तो भैया आपको पूरी पूरी राइट मिला है आपको अपनी पसंद का लॉयर चूज़ करने का, पहली बात। दूसरी बात, पुलिस ने अरेस्ट कर लिया, अब पुलिस आपको 24 घंटे के अंदर कहाँ पेश करती है? डीएम के सामने, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के सामने, और वो बताता है कि भैया आपने जो काम किया था वो गलत था या वो सही था। ठीक है, वो गलत था या वो सही था। गलत था तो भाई सज़ा मिलेगी, ठीक है, और मतलब जो, जो भी मतलब गलत किया आपने सज़ा मिलेगी, और अगर सही था मतलब कुछ भी नहीं था उसमें, कुछ ऐसा मतलब नहीं है जो आपने गलत किया, तो आपको वो कोर्ट जो आपको वो फ्री कर देंगे, आपको वो छोड़ देंगे। सो दिस शोज कि पुलिस को सिर्फ अधिकार है आपको अरेस्ट करने का, बाकी न्याय करने की जो अथॉरिटी है वो हमारे जुडिशरी के पास है, वो कोई पर्सनली अपनी रंजिश नहीं निकाल सकता। ठीक है, तो ये बेटा आपका आ गया मीनिंग हमने पढ़ लिया, हम लोगों ने right to life and liberty पढ़ लिया। नेक्स्ट बेटा हमारा जो आता है ये आता है एक और हमारा महत्वपूर्ण कंसेप्ट जिसका नाम है प्रिवेंटिव डिटेंशन, यानी कि निवारक नज़रबंदी। सरकार को लग रहा है कि कोई व्यक्ति है, ये व्यक्ति है, ये व्यक्ति समाज के लिए खतरा बन सकता है, शक है कि ये व्यक्ति समाज की जो पीस है, जो शांति है, उसको भंग कर सकता है, खराब कर सकता है, तो शक के आधार पे, on the basis of doubt, सरकार ने इसको अरेस्ट कर लिया थ्री मंथ्स के लिए। ठीक है, अब ये जो शक के बिना पे अरेस्ट हुआ है बंदा, क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन, यानी कि निवारक नजरबंदी। If the government feels that a person can be a threat, can be, confirm नहीं है भाई, कैन बी अ थ्रेट, खतरा है to law and order और to the peace and security of the nation, it can detain और अरेस्ट दैट पर्सन। ठीक है, उसको वो थ्री मंथ्स के लिए कर सकते हैं arrest. After three months such a case brought before an advisory board for review. वो तीन महीने के बाद अगर भाई जांच होगी पूरी, ठीक है, नहीं हुई पूरी, तो भैया रिव्यू के लिए आगे जाता है कि भैया अब क्या करना है इस व्यक्ति का, इसको छोड़ना है या इसको पकड़े रखना है, सिर्फ शक के बिना पर। देखो भाई देश तो पहले है ना भाई, बाकी सब चीज़ें बाद में आती हैं। एंड लास्ट टॉपिक जो बेटा इस आपका राइट का आता है वो क्या था आपका, राइट्स ऑफ एक्यूज्ड। भाई एक अपराधी है उसके क्या अधिकार होते हैं, ठीक है ना। सो पहला, no person would be punished for same offence more than once. Simple सी बात, एक बंदे ने एक मर्डर कर दिया, उसको सात साल की हो गई जेल, ठीक है। अब ये थोड़ा ना कि भाई एक मर्डर के लिए सात साल काट ली, फिर दोबारा बाहर निकला, दोबारा दस साल मिल गई, दोबारा दो साल मिल गई, नहीं। One punishment, one sorry one crime is equal to one punishment. एक गलती करोगे तो उसकी सज़ा आपको एक बार ही मिलेगी, बार बार नहीं मिलेगी। बार बार करोगे गलती तो बार बार सज़ा मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपको एक ही ऑफेंस के लिए बार बार सज़ा मिले। दूसरा, no law shall declare any action as illegal from a back date. भाई कोई काम, कोई लॉ अब बना है किसी चीज़ को लेके, लेकिन पहले वो लॉ नहीं था, तो वो काम पहले के टाइम पे अगर आपने किया तो आज की डेट में आपको कोई अरेस्ट नहीं करेगा। मतलब वो पह-, अब आज से इलीगल है, ना कि पहले से इलीगल था, ठीक है। दूसरा, no person shall be asked to give evidence against himself और हरसेल्फ। भैया खुद के खिलाफ आपको प्रूफ देने के लिए, एविडेंस बोलने देने के लिए नहीं कहा जा सकता, ठीक है। तो ये बेटा आपका राइट्स ऑफ एक्यूज में आता है, RIGHT TO FREEDOM को बेटा आपको एक ही पार्ट है, ठीक है भाई। तो बेटा ये हम लोगों ने पढ़ लिया RIGHT TO FREEDOM यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार। आई होप आपको समझ में आ गया हो। नेक्स्ट वीडियो में बेटा हम लोग फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नेक्स्ट राइट के साथ। Thank you so much.